hello guys, मैं हूं एन आई बी एम एस का स्टूडेंट और my youtube channel medicoadda पर आपका स्वागत है। तो गाइस, यदि आप भी Ayush counseling 2020 में पार्टिसिपेट कर रहे हो तो गाइस ये video आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि गाइस इस video में हम बात करने वाले हैं थर्ड राउंड या mop-up round की Expected cutt off के बारे में। और जो mop-up round या थर्ड राउंड है इसमें जो कट ऑफ है वो डाउन रहने वाली है और उसके कुछ रीजन है, उन रीजन के बारे में भी इस video में जो है हम डिस्कस करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पर जो हम Expected cutt off बताएंगे वो category wise, quota wise, course wise जो है बिल्कुल एक्यूरेट आपको जो है Expected cutt off बताएंगे mop-up round यानी कि थर्ड राउंड की। ओके गाइस, तो और कौन-कौन से जो कैंडिडेट है वो mop-up round के लिए एलिजिबल है। ओके गाइस, तो इन सब के बारे में जो है इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं गाइस। तो video इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए। ओके गाइस, तो video को स्टार्ट करते हैं बिना देर के, video को एंड तक बने रहे। तो इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं Ayush की mop-up round या थर्ड राउंड की Expected cutt off के बारे में। ओके गाइस, और जो mop-up round और थर्ड राउंड जो है इसकी जो कट ऑफ है वो डाउन रहने वाली है और क्यों डाउन रहेगी इसका जो रीज़न भी वो मैं आपको इस video के लास्ट में बताऊंगा। ओके गाइस, इसलिए video को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक देखिए। ओके गाइस, तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो जनरल कैटेगरी की है बीएमएस कोर्स में mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है। तो ओके गाइस, तो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रहने की संभावना है वो है 530 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, और ऑल इंडिया एडिट कोटा में जो कट ऑफ रहने की संभावना है वो 530 प्लस, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचयू में जो कट ऑफ रहने की संभावना है वो 590 प्लस। ओके गाइस, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर जो है इसमें कट ऑफ रहने की संभावना है 590 प्लस जनरल कैटेगरी की बीएमएस कोर्स में। ओके गाइस, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर में जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रहने की संभावना है mop-up round में वो है 593 प्लस। ओके गाइस, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग में कट ऑफ रहने की संभावना है mop-up round में जनरल कैटेगरी की वो है 565 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो यदि आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप जो है सेफ, अपने आप को सेफ मान सकते हो और आपको जो है mop-up round में कॉलेज जो है वो अलॉट हो सकती है। ओके गाइस, तो देखो गाइस, ये जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ वो आपको Expected cutt off बता रहा हूँ, कुछ फैक्टर के आधार पर ये आपको कट ऑफ बता रहा हूँ, और क्योंकि इसमें जो है mop-up round में जो है वो कट ऑफ डाउन रहने वाली है। ओके गाइस, तो हो सकता है इससे 5 या 10 नंबर जो है कम ज़्यादा भी हो सकती है, क्योंकि मैं जो यहाँ पर Expected cutt off बता रहा हूँ। ओके गाइस, तो 5 या 10 नंबर जो है वो ज़्यादा या कम हो सकती है, लेकिन इसके अराउंडिंग जो है आपकी mop-up round की जो है वो कट ऑफ रहने वाली है। ओके गाइस, अब बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में कि जो तो गाइस नेक्स्ट कैटेगरी है ईडब्ल्यूएस। तो ईडब्ल्यूएस की जो है बीएमएस कोर्स में mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है, तो यहाँ से देख सकते हो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो बीएचयू है इसकी कट ऑफ रहने की संभावना है फाइव हंड्रेड नाइन्टी प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर में जो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ रहने की संभावना है वो five hundred eighty five plus marks और सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की कट ऑफ रहने की संभावना है 592 प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग में जो कट ऑफ रहने की संभावना है वो 550 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की expected cut off mop up round की बीएमएस कोर्स की। ओके गाइस, अब बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में। तो यहाँ पर है नेक्स्ट कैटेगरी ओबीसी। तो ओबीसी की बीएमएस कोर्स में देखते हैं कि जो mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है। तो यहाँ पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो बीएचयू की mop-up round में जो ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ रह सकती है वो रह सकती है 588 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर की रह सकती है 584 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर की रह सकती है 587 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की जो कट ऑफ रह सकती है वो 545 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये है ओबीसी कैटेगरी की expected cut off mop up round की बीएमएस कोर्स की। अब बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में। तो नेक्स्ट कैटेगरी है एससी कैटेगरी। तो एससी कैटेगरी की जो है बीएमएस कोर्स में कट ऑफ रहने की संभावना है mop-up round में, तो वो देख सकते हो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से जो कट ऑफ रह सकती है वो फोर हंड्रेड ट्वेंटी प्लस और एडिट कोटा से जो कट ऑफ रह सकती है वो फोर हंड्रेड फिफ्टीन प्लस और central university NIA central university BHU की जो कट ऑफ रह सकती है एससी कैटेगरी की वो रह सकती है और four hundred sixty plus. Okay guys, central university Jamnagar की रह सकती है फोर हंड्रेड नाइन्टी प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर की रह सकती है और four hundred eighty eight plus. Okay guys, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो शिलोंग है इसकी कट ऑफ रह सकती है four hundred eighteen plus marks. Okay guys, तो ये है एससी कैटेगरी की mop-up round में जो है Expected cutt off जो है वो ये रहने वाली है बीएमएस कोर्स की। ओके गाइस, अब बात करते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के एसटी कैटेगरी के बारे में कि एसटी कैटेगरी की जो है mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है। तो गाइस जो एसटी कैटेगरी है उसकी बीएमएस कोर्स में mop-up round में जो कट ऑफ रहने रह सकती है वो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से रह सकती है 410 प्लस और एडिट कोटा से रह सकती है 390 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचयू की रह सकती है 450 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर की रह सकती है 440 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी एनआईए जयपुर की रह सकती है four hundred sixty plus marks. Okay guys, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो शिलोंग है इसकी कट ऑफ रह सकती है एसटी कैटेगरी की 405 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये है एसटी कैटेगरी की expected cut off BMS course की। अब बात करते हैं बीएचएमएस कोर्स होम्योपैथी कोर्स के बारे में कि होम्योपैथी कोर्स की जो है mop-up round में कितनी कट ऑफ रह सकती है। ओके गाइस, तो B H M S course, homeopathy course, तो इसमें जनरल कैटेगरी की जो mop-up round में कट ऑफ रह सकती है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से वो रह सकती है 480 प्लस और एडिट कोटा से रह सकती है 490 प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता की जो कट ऑफ रह सकती है वो 520 प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की जो कट ऑफ रह सकती है बी एच एम एस की वो रह सकती है और five hundred fifty, fifteen plus marks. Okay guys, तो ये है बी एच एम एस course की जनरल कैटेगरी की कट ऑफ जो कि mop-up round में रहने की संभावना है। ओके गाइस, आगे बात करते हैं next category OBC EWS category के बारे में कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो है बी एच एम एस course में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है mop-up round में। तो गाइस यहाँ पर बी एच एम एस course में जो ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ रहने की संभावना है वो देख सकते हो। सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता में जो रह सकती है वो 510 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग में रह सकती है 490 प्लस। ओके गाइस, तो ये ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की जो है mop-up round में कट ऑफ रह सकती है बी एच एम एस course की। उसके बाद बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी की। तो ओबीसी कैटेगरी की जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता में रह सकती है 510 प्लस और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग में रह सकती है 488 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये है ओबीसी कैटेगरी की जो बी एच एम एस course की mop-up round में कट ऑफ रह सकती है। ओके गाइस, आगे बात करते हैं next category S C and S T के एस टी कैटेगरी के बारे में। तो गाइस जो एस सी और एस टी कैटेगरी की जो कट ऑफ रह सकती है mop-up round में बी एच एम एस course की वो रह सकती है, एस सी कैटेगरी की रह सकती है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से 370 प्लस मार्क्स और एडिट कोटा से रह सकती है 380 plus marks, central university Kolkata से रह सकती है 390 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की रह सकती है एससी कैटेगरी की 378 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये है एससी कैटेगरी की कट ऑफ जो कि बी एच एम एस course में mop-up round में रह सकती है। उसके बाद देखते हैं एसटी कैटेगरी। तो एसटी कैटेगरी की जो mop-up round में कट ऑफ रहने वाली है बी एच एम एस course की वो रहने वाली है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से 240 प्लस मार्क्स, एडिट कोटा से 350 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता की रह सकती है 330 प्लस मार्क्स और सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की रह सकती है 340 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये एसटी की कट ऑफ है जो रह सकती है mop-up round में। ओके गाइस, तो यहाँ पर बीएमएस और बीएचएमएस कोर्स की हमने बात कर ली कि इनकी जो है mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है। अब बात करते हैं नेक्स्ट कोर्स सिद्धा के बारे में, बीएसएमएस कोर्स के बारे में कि बीएसएमएस कोर्स की जो है वो कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है mop-up round में। तो गाइस यहाँ बी बी एस एम एस जो कोर्स है इसकी कट ऑफ रह सकती है जनरल कैटेगरी में ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से 480 प्लस मार्क्स, एससी कैटेगरी की रह सकती है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से 400 प्लस मार्क्स और एसटी कैटेगरी की रह सकती है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से three three hundred forty plus marks. Okay guys, तो ये बी एस एम एस course की Expected cutt off है mop-up round की जो यहाँ पर ये रह सकती है। ओके गाइस, तो इसके अराउंडिंग जो है वो कट ऑफ रहने वाली है, पाँच दस नंबर जो है वो कम ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन जो है इसके अराउंडिंग जो है आपकी कट ऑफ रहने वाली है। ओके गाइस, अब बात करते हैं next course B U M S यानी कि यूनानी कोर्स के बारे में कि यूनानी कोर्स की जो है mop-up round में कितनी कट ऑफ रहने की संभावना है। तो अब देखते हैं B M B U M S course की कट ऑफ। ओके गाइस, तो जनरल कैटेगरी की जो Expected cutt off रहने वाली है mop-up round की, वो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से रहने वाली है 480 प्लस मार्क्स, एडिट कोटा से रहने वाली है 520 प्लस मार्क्स और एसटी कैटेगरी की रहने वाली है गवर्नमेंट कोटा से 340 प्लस मार्क्स और एडिट कोटा से रहने वाली है 380 प्लस मार्क्स और एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ रहने वाली है ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा से वह रहने वाली है 370 प्लस मार्क्स। ओके गाइस, तो ये हमने सारे कोर्स वाइज और कैटेगरी वाइज जो है यहाँ पर Expected cutt off के बारे में डिस्कस कर लिया है। ओके गाइस, अब बात करते हैं कि जो mop-up round और थर्ड राउंड में जो कट ऑफ है वो क्यों डाउन रहने वाली है। तो सबसे पहला फैक्टर ये है कि अभी जो है वेटनरी की काउंसलिंग चल रही है और काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और वहाँ पर जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है वहाँ पर एडमिशन ले लेंगे। ओके गाइस, और दूसरा फैक्टर है कि जो Ayush ministry ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया निकाला है थर्ड राउंड या mop-up round का, उसके हिसाब से काफ़ी सारे जो स्टूडेंट है वो mop-up round में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। जिसके हाई मार्क्स है उसको फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड में कोई सीट अलॉट हो गई तो वो स्टूडेंट भी यहाँ पर जो है mop-up round के लिए इनएलिजिबल है। ओके गाइस, तो इसकी वजह से जो लो मार्क्स वाले हैं वही यहाँ पर mop-up round में पार्टिसिपेट करेंगे और इसकी वजह से जो है mop-up round या थर्ड राउंड की जो कट ऑफ है वो डाउन रहने वाली है। ओके गाइस, तो ये कुछ फैक्टर थे जिसकी वजह से जो है थर्ड राउंड या mop-up round की कट ऑफ डाउन रहने वाली है। ओके गाइस, तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। गाइस video पसंद आए तो video को लाइक करना, इन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और ओके गाइस, यदि हमारे साथ आप जुड़ना चाहते हो तो इस video के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने WhatsApp group का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप जो है मेरे WhatsApp group पर ऐड हो सकते हो। ओके गाइस, और यदि हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें। तो गाइस आज की video में यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में एक नए अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।